ये चुनाव नया रास्ता और नया आस्मा बनाम तेजस्वी जी से हम सब दलों ने चर्चा की थी मैं केवल एक छोटा सा मुद्दा आपके स्मक्ष रखूंगा किसान और नौजवान यहीं तो बिहार है उसमें मजदूर भी आ गया गरीब ऐसी बीसी के हमारे भाई भी आ गए खेती पर एक सुन्योजित तरीके से मोदी सरकार ने हमला बुला है भारतिय जंता पार्टी की केंद्रिय सरकार देश की हर एक क्रांती को हराना चाहती है पिछडे दलिक वो सारे साथियों को इस शडियंतर को विपल करना है इसकी शुरुवात भी इतिश काभू ने 2006 में की थी जब एपी एंसी की मंडियां खतम की थी क्या मोदी जी और नितिश वागू ये बताएंगे कि अगर सारी मंडियां खतम हो जाएं अगर कुछ रहे ही ना तो किसान को MSP यानि नियूम्तम समर्थन मुले कैसे मिलेगा कौन देगा और कहां देगा साड़े पंदरा करोड किसान देश में है अगरिकल्चर सेंसस दोहजार पंदरा सोला के मताबिक और अगर मुझे सही याद है तो एक लाख पचेतर एक करोड पचेतर लाख के करीब बिहार प्रदेश में तो क्या आप उनके खेत में जाकर MSP देगे FCI तो 42,000 देश की मंडियों में MSP नहीं दे पाती तो खेत में कैसे देंगे इसलिए आपने वादा किया है कि जिस दिन हमारी सरकार बनेगी पहले विधान सभा के सत्र में इन तीनों क्रिशी विरोधी काले कानूनों को खतम करने का कानून पारित तेजस्वी जी के नेत्रितव में हमारी महाघटबंदर की सरकार करेगी और किसान को गुलामी की इस बेडियों से जो भाजप्पा ने डाली हैं उनसे आजादी दिलवाएंगे